आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. आज का हमारा डाउट है, हमें क्या गिवन है इसके अंदर, हमें मैच करना है फॉलोइंग। मतलब हमें क्या गिवन है, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के ऑक्साइड्स गिवन हैं और उनका along with the natures given है, और हमें क्या करना है, उनको मैच करना है विद द अप्रोप्रिएट जो उसका नेचर है। ओके, तो हमारा कौन सा स्टेटमेंट, हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, उस चीज़ को लेके हम यहाँ पे आगे प्रोसीड करते हैं। तो हम जैसे कि जानते हैं, देखो कि हमें क्या गिवन है, एक तो हमें बेरियम का ऑक्साइड गिवन है, एक हमें एल्यूमिनियम का गिवन है, एक हमें क्लोरीन का गिवन है, और हमें एक किसका गिवन है, एक हमें कार्बन का गिवन है, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड गिवन है। तो अगर हम पीरियोडिक टेबल के अंदर देखते हैं तो देखो हम देख सकते हैं बेरियम है हमारा ये, है ना, यानी ये क्या है, मेटेलिक प्रॉपर्टी में आता है, एस ब्लॉक एलिमेंट है। ओके, और अगर हम क्या देखते हैं, एल्यूमिनियम को देखते हैं, aluminium is also metal, but ये क्या है हमारा पी ब्लॉक एलिमेंट है। और ये जो कार्बन है, कार्बन हमारा फोर्टीन्थ ग्रुप में है, और क्लोरीन हमारा कौन से ग्रुप में है, ये सेवनटीन्थ ग्रुप में है। और जैसे कि हम जानते हैं कि अगर हम क्या करें, अगर हम क्या करते हैं along the along the period इस तरह से मूव करते हैं, तो हमारा मेटेलिक करेक्टर, यानी मेटेलिक करेक्टर क्या होता है, मेटेलिक करेक्टर हमारा डिक्रीज होता है। यानी मैं कह सकता हूँ जो सबसे ज़्यादा मेटेलिक करेक्टर होगा वो बेरियम के साथ होगा, फिर उसके बाद किसके अंदर होगा, ये एल्यूमिनियम के साथ पास होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, कार्बन के पास होगा, फिर क्या होगा, सबसे कम मेटेलिक करेक्टर किसके पास होगा, ये क्लोरीन के साथ होगा। तो मैं ये कह सकता हूँ कि, और हम, हम लोग ये जानते हैं कि जो मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड फॉर्म, अ, हमारे ये क्या बनाते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड basic ऑक्साइड्स होते हैं, मतलब ये बेसिक सॉल्यूशन बनाते हैं जब हम इनको वाटर से रिएक्ट कराते हैं। ओके, तो हम ये कह सकते हैं कि जो मेटेलिक ऑक्साइड होंगे, यानी metallic oxides forms basic solution, basic solution, यानी मैं कह सकता हूँ जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक्स होते हैं नेचर में, बेसिक होते हैं नेचर में। और नॉन मेटेलिक क्या होंगे, नॉन मेटेलिक जो होते हैं हमारे ऑक्साइड, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड वो क्या करते हैं, दे फॉर्म एसिडिक ऑक्साइड, मतलब एसिडिक सॉल्यूशन बनाते हैं जब उनको क्या करते हैं, वाटर से रिएक्ट कराते हैं। ओके, तो अब जैसे मैं कह सकता हूँ हमारा जो बेरियम है, बेरियम के अंदर क्या है, सबसे ज़्यादा मेटेलिक करेक्टर है, तो मेटेलिक करेक्टर है इसके अंदर सबसे ज़्यादा, तो ये क्या होगा हमारा, ये बेसिक ऑक्साइड होगा। तो यानी मैं क्या कर सकता हूँ, इसको इस वन के साथ मैच कर सकता हूँ। तो अगर मैं देखता हूँ इस, इसके अंदर, तो देखो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा ए है वो किसके साथ है, वो टू के साथ, मतलब ये जो हमारा बी है, बी हमारा किसके साथ मैच कर रहा है, वन के साथ मैच कर रहा है। तो अगर मैं देखता हूँ बी किसके साथ मैच कर रहा है, तो यहाँ तो बी टू से कर रहा है, यहाँ बी वन से कर रहा है, यहाँ बी फोर से कर रहा है, यहाँ बी थ्री से कर रहा है। तो इसका मतलब यही ऐसा ऑप्शन है जिसके अंदर बी वन से वो कर रहा है मैच। तो इसका मतलब हमें यहीं से क्लियर हो जाता है कि हमारा जो ऑप्शन होगा वो सेकंड होगा। अब देखो, अब इसमें ये बोल रहा है, देखो जो हमारा यहाँ पर ए है, ये वाला ए है ना, ए हमारा क्या है, ये न्यूट्रल है। तो हम ये सही है कि जो हमारा सीओ होता है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये क्या होता है, न्यूट्रल ऑक्साइड होता है। ये ना तो एसिड से रिएक्ट करता है ना ये फिर बेस से रिएक्शन करता है। ओके, सिमिलरली जो हमारा ए एल, जैसे अब मैं देखो ये मैंने तुम्हें लोग को बताया कि जो क्लोरीन है, क्लोरीन क्या है, नॉन मेटेलिक है, क्योंकि इसके अंदर क्या है, सबसे कम मेटेलिक करेक्टर है। तो सबसे कम मेटेलिक करेक्टर है क्योंकि metallic character along the period decrease हो रहा है, तो सबसे कम मेटेलिक करेक्टर होगा, यानी ये क्या, ये ऑक्साइड कैसा होगा, ये हमारा ऑक्साइड नॉन मेटेलिक होगा। तो जब ये नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होगा, और मैंने तुम्हें बताया नॉन मेटेलिक ऑक्साइड क्या करते हैं, नॉन मेटेलिक क्या करते हैं, ये एसिडिक सॉल्यूशन बनाते हैं। तो अगर मैं इसको मैच करूंगा डी को, तो किसके साथ करूंगा, एसिड के साथ। तो एसिड के साथ क्या है, यानी तीन, यानी थ्री, यानी डी किसके साथ मैच कर रहा है, थ्री के साथ। तो मैं इस ऑप्शन के अंदर देखूं तो ये डी थ्री इसके, इसका मतलब जो हमारा ये वाला ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, हाँ, बाकी हम क्या करते हैं, कुछ ये रिएक्शंस करके देख लेते हैं। अब देखो जो हमारा A L two O three होता है, ये क्या होता है, एम्फोटेरिक होता है, ये दोनों से रिएक्ट करता है, मतलब एसिड से भी रिएक्ट करता है और बेस से भी रिएक्ट करता है। तो हमारा जो थर्ड ये है सी, ये फोर से मैच है, तो देखो हमारा सी यहाँ पे फोर्थ से मैच है। ओके, बाकी हम देखो इसकी रिएक्शंस देख लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल में मैं सबसे पहले बेरियम को देखता हूँ। तो अगर मैं बेरियम की बात करता हूँ तो देखो बेरियम की अगर मैं रिएक्शन कराऊँ वाटर से तो मुझे क्या मिलेगा, मैंने बेरियम लिया और इसको मैंने अगर रिएक्ट कराया वाटर के साथ तो it will give rise to B A O H का होल ट्वाइस। तो इसका मतलब इसने बेसिक सॉल्यूशन बनाया। तो और मैंने तुम्हें यही बताया था मेटेलिक ऑक्साइड क्या करते हैं, बेसिक सॉल्यूशन बनाते हैं वाटर से रिएक्ट करने के बाद। तो इसने बेसिक सॉल्यूशन बनाया, तो मैंने सही मैच किया इसको बी को सिमिलरली वन के साथ। तो अब देखो सारी रिएक्शंस देख लो। अब अब जैसे मैं C L two O three को रिएक्ट करा तो C L two O seven को, थ्री को नहीं सॉरी, को रिएक्ट कराता हूँ वाटर के साथ, तो ये हमें क्या देता है, ये हमें देता है H C L O four. और ये H C L O four क्या होता है, this is the stronger acid. ये क्या होता है, बहुत स्ट्रॉन्गर एसिड होता है। तो मैंने देखो किसको, ये C L two O three को मैच किया है एसिड के साथ, यानी डी को थ्री के साथ मैच किया है। सिमिलरली जो हमारा A L two O three होता है वो क्या होता है, एम्फोटेरिक होता है। वो क्या करता है, दोनों से रिएक्ट करता है। यानी अगर मैं क्या करता हूँ A L two O three को लेता हूँ और इसको मैं रिएक्ट कराता हूँ एन ए ओ एच के साथ, तो जैसे मैं इसको एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट कराऊंगा, देखो जो A L two O three होता है हमारा वाटर के अंदर फीबली सोलेबल होता है, मतलब इतना स्ट्रॉन्गर सोलेबल नहीं होता। तो मैंने जैसे यहाँ पे एन ए ओ एच डाला तो ये किसकी तरह, बेस की तरह काम करेगा, तो उस टाइम पे ये एसिड की तरह काम करके एक सॉल्ट बनाएगा।
तो ये क्या करेगा, देखो यहाँ पे सोल्ट बनाएगा, यानी एक कॉम्प्लेक्स सोल्ट बनाएगा। तो इसने दिया यहाँ पे Na और यहाँ पर Al और Al O O H का कितना किया है इसने यहाँ पे फोर किया। तो दिस विल बी हमारा ये होगा पॉजिटिव, ये होगा पूरा जो एंटिटी होगी ये पूरी नेगेटिव होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये हमें सोल्ट मिला। ओके, सिमिलरली अगर मैं क्या करता हूँ, इसको रिएक्ट कराता हूँ A L two O three को सिक्स एच सी एल के साथ, तो ये क्या करेगा, देखो यहाँ पे ये देगा two A L C L three और प्लस क्या मिलेगा हमें, वाटर मिला। ओके, तो यहाँ पर देखो सेम बात है कि ये किससे भी रिएक्ट कर रहा है, एसिड से भी बेस से भी, तो ये क्या होता है, एम्फोटेरिक होता है। इसका नेचर क्या होता है, दोनों तरह से होता है। लेकिन जो हमारा ये सीओ होता है, सीओ ना तो रिएक्ट करता है किससे, ना तो रिएक्ट करता है एसिड से ना बेस से, तो ये हमारा क्या होता है, न्यूट्रल होता है। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा ये होगा, ना ये हो आंसर, ना ये होगा आंसर, ना ये होगा। आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट समझ में आया होगा, ये वीडियो क्लियर हुई होगी। Thank you so much for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।